नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 24 जनवरी, दिन बुधवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। इन तीस हजार स्नातक उत्तीर्ण छात्राओं के खाते में जाएगी पचास हजार रुपए की प्रोत्साहन राशि। अब शहरी क्षेत्र की महिलाओं को भी मिलेगा जीविका का लाभ। भोजपुरी फिल्मों में काम करने को लेकर पंकज त्रिपाठी ने कही ये बात। इस तरह से अपने आधार कार्ड की करे सुरक्षा। छह भारतीय खिलाड़ियों को ICC one day team of the year में मिली जगह। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। सरकारी शिक्षक बनने की चाह रखने वाले युवकों के लिए निकली भर्ती। वैसे अभ्यर्थी जो सरकारी शिक्षक बनने की चाह रख रहे हैं उनके लिए अच्छी खबर है। दरअसल पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के 100 रिक्त पदों पर भारत सरकार की मिनी रत्न कंपनी एडिसल की तरफ से रॉयल गवर्नमेंट ऑफ भूटान के अंतर्गत भर्ती निकाली गई है। इस भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू है और आवेदन करने की अंतिम तारीख 15 फरवरी 2024 है। इच्छुक उम्मीदवार इसके आधिकारिक वेबसाइट एडिसल इंडिया डॉट सी ओ डॉट इन पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती के लिए जरूरी है कि आपने पोस्ट ग्रेजुएशन न्यूनतम 60% अंकों से पास किया हो, साथ ही बीएड भी उत्तीर्ण की हो। लेकिन जिन भी अभ्यर्थियों का कंप्यूटर साइंस और आईसीटी विषय रहा है उनके लिए यह मान्य नहीं है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी के लिए आप इसके नोटिफिकेशन को देख सकते हैं। प्रदेश के दिव्यांगजनों के लिए सरकार चला रही है योजना। प्रदेश के दिव्यांगजनों के लिए राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री दिव्यांगजन सशक्तिकरण योजना चलाए जा रहे हैं ताकि दिव्यांगजनों को सशक्त बनाया जा सके। इस योजना के तहत दिव्यांगों को स्वरोजगार के लिए 2 लाख रुपए तक के ऋण दिए जाएंगे। वहीं पढ़ाई के लिए इन्हें विशेष छात्रवृत्ति दी जाएगी। इसके अलावा गंभीर मामलों में इन्हें राज्य अनुदान का दर योजना और लाभार्थी विशेष की आवश्यकता के अनुरूप अनु-, भी मदद दिया जाएगा। योजना का लाभ 18 से 60 वर्ष तक के दिव्यांगजन उठा सकते हैं। हालांकि कृत्रिम अंग या उपकरण के लिए उम्र 5 वर्ष से अधिक निर्धारित की गई है। इसके अलावा दिव्यांगजनों के गंभीर मामले में आयु सीमा बाध्य नहीं होगी। विशेष विद्यालय में पढ़ाई के लिए उम्र सीमा 6 वर्ष से लेकर 18 वर्ष के बीच होनी चाहिए। आश्रय गृह के लिए न्यूनतम उम्र 18 वर्ष रखी गई है। इन सभी का लाभ उठाने के लिए आवेदन शुरू है। आप समाज कल्याण विभाग के आधिकारिक वेबसाइट के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। आवेदन के दौरान जरूरी दस्तावेजों में आधार कार्ड, फोटो, आय, आवासीय और स्वरोजगार प्रमाण पत्र या महाविद्यालय या विश्वविद्यालय का पहचान पत्र और दिव्यांगता प्रमाण पत्र देना जरूरी होगा। इससे जुड़ी किसी भी मदद के लिए आप टोल फ्री नंबर 1800345626 2 पर संपर्क कर सकते हैं। Bihari Birthday में आज हम बात करेंगे कर्पूरी ठाकुर के बारे में। इनका जन्म आज के दिन यानी 24 जनवरी वर्ष 1924 में samastipur के गांव पितौंझिया में हुआ था। अब इस गांव को लोग कर्पूरी ग्राम के नाम से जानते हैं। ये एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी, शिक्षक, राजनीतिज्ञ और प्रदेश के दूसरे उप मुख्यमंत्री और 2 बार मुख्यमंत्री रहे। लोग इन्हें प्यार से जननायक भी कहते हैं। इनके पिता एक सीमांत किसान थे और ये पारंपरिक पेशे से नाई का काम करते थे। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान इन्होंने सक्रिय रूप से अपनी भूमिका निभाई है, जिस वजह से इन्हें जेल भी जाना पड़ा था। ये हमेशा गरीबों को उनके अधिकार दिलवाने के लिए तत्पर रहे थे। अपने मुख्यमंत्री कार्यकाल के दौरान इन्होंने पिछड़ों को 12% तक का आरक्षण देने का काम किया था।
अपने जीवन काल में इन्होंने हिंदी भाषा का भी खूब प्रचार प्रसार किया, साथ ही किसानों के हित में भी कई काम किए हैं। इन तीस हजार स्नातक उत्तीर्ण छात्राओं के खाते में जाएगी पचास हजार रुपए की प्रोत्साहन राशि। अब बिहार के विश्वविद्यालयों से स्नातक उत्तीर्ण करने वाली छात्राओं को प्रदेश सरकार की तरफ से पचास हजार रुपए के प्रोत्साहन राशि जल्द ही दिए जाएंगे। इस प्रोत्साहन राशि के 150 करोड़ रुपए शिक्षा विभाग के मद में जारी किए जा चुके हैं। पदाधिकारी से मिली जानकारी के मुताबिक राशि की निकासी करने और फिर छात्राओं के बैंक खाते में ट्रांसफर करने की कार्रवाई की जा रही है। बता दें कि पचास हजार रुपए की ये प्रोत्साहन राशि छात्राओं को मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के तहत दिए जा रहे हैं। जिन छात्राओं का आवेदन पहले आया है उन्हें उक्त राशि से बकाये का भुगतान पहले किया जाएगा, लेकिन राशि भुगतान करने से पहले आवेदन की जांच किए जाएंगे। अभी प्रदेश के कई विश्वविद्यालयों से तीस हजार से भी अधिक छात्राओं के आवेदन स्वीकार किए गए हैं, इसलिए जो राशि आई है उसे इन छात्राओं के खाते में भेजने की तैयारी है। उसके बाद आगे के चरण में बची छात्राओं की राशि का भुगतान किया जाएगा। सड़क सुरक्षा के मद्देनजर IIT और NIT संस्थान के छात्र सड़कों का करेंगे ऑडिट। IIT Patna और कानपुर के साथ साथ Patna NIT के छात्र प्रदेश में सड़कों का ऑडिट करने वाले हैं। यह कार्य एक मार्च से शुरू होगा और एक जून तक चलेगा। इस कार्य के तहत प्रदेश के उन सड़कों की पहचान की जा सकेगी जो नए दुर्घटना वाले सड़क हैं और जहां अधिक दुर्घटनाएं देखने को मिलती हैं। यह कार्य सड़क सुरक्षा को देखते हुए किया जा रहा है। इन प्रतिष्ठित संस्थानों के छात्र आम लोगों की फीडबैक लेंगे, उसके बाद ऑडिट के लिए तकनीकी रूप से इन सभी जगहों की रिपोर्ट तैयार करने की तैयारी है ताकि सड़क पर होने वाले दुर्घटनाओं को कम किया जा सके। इस ऑडिट के तहत शहर के ट्रैफिक रूटों में भी बदलाव देखने को मिल सकता है, जिससे आम लोगों के आने जाने की बेहतर और सुरक्षित व्यवस्था की जा सके। इस संबंध में परिवहन अधिकारियों द्वारा कहा गया है कि चार महीनों तक चलने वाले ऑडिट में नए दुर्घटना वाले इलाकों में सड़क सुरक्षा के तहत काम होगा। छात्रों के ऑडिट में उन छोटी-छोटी चीजों का ध्यान रखा जाएगा जिससे दुर्घटना कम से कम हो। Patna में संजू सैमसन का दिखेगा जलवा। उत्तर प्रदेश और बिहार के बीच होने वाला रणजी मैच ड्रॉ हो गया था। अब केरल के साथ बिहार का अगला मुकाबला देखने को मिलेगा। यह मैच Patna के मोइनुल हक स्टेडियम में 26 जनवरी को खेला जाने वाला है। इस मैच में सबसे खास बात यह रहने वाली है कि मैच का हिस्सा संजू सैमसन भी बनेंगे। इस मैच में संजू सैमसन केरल की टीम के तरफ से कप्तानी करने वाले हैं। बता दें कि इससे पहले भी जब मुंबई के साथ मैच हुआ था तो कई दिग्गज खिलाड़ी Patna पहुंचे थे, जिनमें अजिंक्य रहाणे, शिवम दुबे और सरफराज खान शामिल हैं। संजू सैमसन के होने से मैच काफी रोमांचक नजर आने वाला है। क्रिकेट टीम के कई फैंस इस मैच को देखने स्टेडियम पहुंचने वाले हैं। अब शहरी क्षेत्र की महिलाओं को भी मिलेगा जीविका का लाभ। बिहार में गरीब महिलाओं के लिए सतत जीविकोपार्जन की योजना संचालित की जा रही है। इस योजना के तहत प्रदेश की दस हजार और छह सौ सत्तावन महिलाओं को इसका लाभ दिया जा रहा है ताकि उनकी आर्थिक मदद हो सके। लेकिन अभी तक यह लाभ ग्रामीण क्षेत्र की महिलाओं को ही दिया जाता था, लेकिन अब इसका लाभ शहरी क्षेत्र की गरीब महिलाओं को भी दिया जाएगा। इसके लिए शहरी क्षेत्र में आने वाले सभी वार्डों का सर्वे किया जाएगा। उसके बाद छोटे-छोटे रोजगारों के लिए राशि के जगह पर सामान खरीदने का रोजगार के लिए दिए जाएंगे। ये हर वार्ड से कम से कम तीन गरीब महिलाओं को तीन किस्तों में दिए जाएंगे। इसका लाभ शहरी क्षेत्र की वही महिला उठा सकेंगी जिनकी आय पाँच हजार रुपये के करीब में है और उनके पास आय का कोई दूसरा स्रोत नहीं है। बता दें कि जो जीविका कर्मचारी होंगे वे इनका सत्यापन करेंगे, उसके बाद ग्राम संगठन के बाद ये राशि आएगी। इन पैसों से रोजगार के लिए लगने वाले संसाधनों को उपलब्ध करवाया जाएगा। स्कूल में ठंड के कारण छुट्टी मामले में डीएम चंद्रशेखर का बयान आया सामने। ठंड के कारण स्कूल बंद करने के मामले में Patna डीएम चंद्रशेखर और अपर मुख्य सचिव के के पाठक के बीच का विवाद बढ़ता ही जा रहा। दरअसल बीते 20 जनवरी को के के पाठक द्वारा कहा गया था कि बिना शिक्षा विभाग की अनुमति लिए कोई भी जिलाधिकारी स्कूल बंद नहीं करेंगे। इस मामले में शिक्षा विभाग की तरफ से जो पत्र जारी किए गए हैं, लेकिन अब इस मामले पर Patna के डीएम चंद्रशेखर सिंह का बयान भी सामने आया है। उन्होंने ठंड में स्कूल बंद करने के मामले को लेकर कहा है कि इसे विभागीय अनुमति लेने का प्रावधान ही नहीं है, न ही इसे किसी गैर न्यायिक आदेश या पत्र से बदला जा सकता है। इसे सिर्फ सक्षम न्यायालय ही आदेश का न्यायिक समीक्षा कर सकता है। इस प्रकार माध्यमिक शिक्षा निदेशक का पत्र विधि विरुद्ध है। वहीं शिक्षा विभाग के पत्र के जवाब में उन्होंने कहा कि कोल्ड डे के कारण बच्चों की सेहत बिगड़ने की प्रबल संभावना है, इसलिए कक्षा एक से आठवीं तक के स्कूल को बंद रखने का न्यायिक आदेश दिया गया था। हालांकि मामले को लेकर डीएम चंद्रशेखर द्वारा कहा गया कि उनके अपर मुख्य सचिव के के पाठक के साथ कोई टकराव की स्थिति नहीं है। इस तरह से अपने आधार कार्ड की करे सुरक्षा। आज के समय में आधार कार्ड सबसे जरूरी दस्तावेजों में से एक है। इसके बिना आप भारत और प्रदेश में कई योजनाओं का ना तो लाभ ले पाएंगे और ना ही कोई कागजी कार्य को कर पाएंगे। लेकिन कई बार आपके आधार कार्ड का दुरुपयोग भी किया जाता है। लेकिन बता दें कि अपने आधार कार्ड से होने वाले दुरुपयोग से बचने के लिए और इसे सुरक्षित रखने के लिए आप अपने आधार कार्ड को नंबर के साथ साथ अपने ईमेल आईडी से भी लिंक कर सकते हैं। यूआईडीएआई के मुताबिक अगर आधार धारक अपनी ईमेल आईडी को आधार के साथ लिंक करता है तो यदि कहीं भी आपके आधार का इस्तेमाल किया जाता है तो ईमेल के जरिए तुरंत इसकी जानकारी आपको मिल जाएगी और आप सतर्क हो सकते हैं। बिहारी पर्यटन में आज हम बात करेंगे सिमुलतल्ला हिल स्टेशन के बारे में। बिहार प्रदेश के दक्षिण पूर्व अंतिम छोर पर बसा जमुई जिले के सिमुलतल्ला को मिनी शिमला के नाम से भी जाना जाता है। पर्यटन को लेकर यह स्थान खास माना जाता है क्योंकि अंग्रेजों के शासनकाल से ही यहाँ सैलानियों का आना जाना होता है। यहाँ मौजूद सिमुलतल्ला हिल स्टेशन मुख्य रूप से अपनी प्राकृतिक सुंदरता और मनमोहक मौसम के लिए प्रसिद्ध है। भारतीय पौराणिक कथाओं के अनुसार यह लोकप्रिय संत श्री रामकृष्ण परमहंस के ध्यान स्थान या तपोभूमि के रूप में जाना जाता है। इस हिल स्टेशन की प्राकृतिक सुंदरता कई पर्यटकों को आकर्षित करती है। यदि आप भी प्राकृतिक सुंदरता का आनंद लेना चाहते हैं तो यहाँ आ सकते हैं। बिहार में लाखों लोग अयोध्या जाने के लिए गाड़ी की कर रहे हैं रिकॉर्ड तोड़ बुकिंग। अयोध्या में रामलला का प्राण प्रतिष्ठा समारोह अब पूरा हो चुका है। अब देश दुनिया से राम भक्त अयोध्या जाने के लिए काफी उत्साहित हैं। मिथिला मां सीता की जन्मस्थली होने के कारण बिहार में भी श्री राम का एक अलग जुड़ाव रहा है। यहाँ से भी लाखों लोग अयोध्या जाने की तैयारी कर रहे हैं। इस मामले को लेकर विश्व हिंदू परिषद के एक पदाधिकारी अखिलेश द्वारा बताया गया कि 22 जनवरी के बाद प्रतिदिन केवल दक्षिण बिहार से तीन से चार हजार लोग अयोध्या दर्शन करने जाने जा रहे हैं। वहीं चालीस हजार से भी ज्यादा श्रद्धालुओं के फरवरी के पहले सप्ताह तक अयोध्या पहुंचने का अनुमान लगाया गया है। प्रदेश के कई शहरों से कई ट्रैवल एजेंट से छोटी से बड़ी गाड़ियों की बुकिंग की जा रही है।
साथ ही कई स्पेशल ऑफर के साथ टूरिज्म पैकेज चलाए जा रहे हैं। यदि आप भी राम मंदिर के दर्शन के बाद वहां जाकर आठ से दस घंटे तक रुकने और फिर वापस लौटने का पैकेज लेते हैं तो उसके लिए आपको दस हजार रुपए के करीब में चुकाने होंगे। मिली जानकारी के अनुसार लंबे समय से इन शहरों में गाड़ियों की इतनी अधिक बुकिंग नहीं हो रही थी जितनी अभी अयोध्या जाने के को लेकर के की जा रही है। गणतंत्र दिवस पर Patna पुलिस हुई अलर्ट। आने वाले गणतंत्र दिवस को लेकर प्रशासन और Patna पुलिस अलर्ट मोड में आ चुकी है। अभी से ही चेकिंग अभियान भी शुरू हो चुके हैं। यह चेकिंग शहरी से लेकर ग्रामीण इलाकों तक बस स्टैंड, रेलवे स्टेशन और होटल आदि भीड़ भाड़ वाली जगहों पर चेकिंग किए जा रहे हैं। Patna के गांधी मैदान में अस्थायी थाना की स्थापना भी सुरक्षा के मद्देनजर की गई है। हर जगह भारी संख्या में फोर्स को तैनात किया गया है। इस संबंध में एसएसपी द्वारा बताया गया कि 26 जनवरी को कोई अप्रिय घटना न हो, उसके लिए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में भी जो कार्यक्रम होते हैं उसके लिए भी संबंधित एसडीओ और एसडीपीओ को अपने स्तर से सुरक्षा के लिए आवश्यक कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया है। वहीं होटल मालिकों को सुरक्षा के लिहाज से निर्देश देते हुए कहा गया है कि बिना पहचान पत्र और बिना आइडेंटिफाई किए किसी को भी होटल में रुकने की अनुमति ना दे। भोजपुरी फिल्मों में काम करने को लेकर पंकज त्रिपाठी ने कही ये बात। बॉलीवुड के जाने माने अभिनेता पंकज त्रिपाठी अपने कई शानदार फिल्मों और वेब सीरीज के लिए जाने जाते हैं। अभी हाल में उन्होंने मैं अटल हूं में अपनी शानदार भूमिका अदा की है। अभी हाल में ही भविष्य में भोजपुरी फिल्मों में काम करने को लेकर पंकज त्रिपाठी का बयान सामने आया है। उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा है कि वैसे तो मैंने कई भाषाओं में काम किया है, लेकिन मेरी मातृभाषा भोजपुरी है और मेरा मन है कि मैं भोजपुरी में भी फिल्में करूं। मेरी ये तमन्ना है कि मैं भोजपुरी फिल्में बनाऊं। जब मुझे सही वक्त मिलेगा, एक अच्छी स्क्रिप्ट मिलेगी और सारे संसाधन मेरे पास मौजूद होंगे, तब मैं जरूर एक भोजपुरी फिल्म बनाऊंगा। उन्होंने बताया कि यदि वे भोजपुरी फिल्म बनाएंगे तो पूरी प्लानिंग के साथ बनाएंगे। साथ ही उन्होंने भोजपुरी सिनेमा के स्टैंडर्ड को बढ़ाने की भी इच्छा जताई है और कहा है कि मैं चाहता हूं कि मेरी भोजपुरी फिल्म ऐसी हो कि तकनीकी मामले में हिंदी सिनेमा को भी पीछे छोड़ दे। पछुआ हवा के कारण प्रदेश में बढ़ा शीतलहर। पछुआ हवा के कारण कई जिलों में भीषण शीतलहर देखने को मिली। Patna समेत कई जिलों में घना कुहासा छाया रहा। बीते दो दिनों से रात के साथ साथ दिन में भी कपकपी ठंड का आलम देखने को मिल रहा है। हालांकि आज भी कड़ाके की ठंड से कोई राहत नहीं मिलने वाली है, लेकिन देर सबेर कई जगहों पर धूप देखने को मिल सकती है। मौसम विभाग की माने तो आज का मौसम शुष्क रहने वाला है। राज्य के कुछ स्थानों में शीत दिवस होने की संभावना है। साथ ही दक्षिण पश्चिम और दक्षिण मध्य भागों में एक या दो स्थानों पर घना कुहासा और राज्य के अन्य भागों में घना कुहासा छाए रहने की संभावना जताई गई है। साथ ही राज्य के कुछ स्थानों पर शीत दिवस होने की संभावना जताई गई है। प्रदेश में अधिकतम तापमान की बात करें तो यहाँ 16 से 18 डिग्री और न्यूनतम तापमान 6 से 8 डिग्री तक के बीच में रह सकता है। आने वाले दो दिनों तक प्रदेश में मौसम में कोई विशेष परिवर्तन की संभावना नहीं है।
आज है जेईई मेन की परीक्षा। केंद्र पर जाने से पहले इन बातों का रखें ख्याल। आज से जेईई मेन सेशन की एक परीक्षा शुरू हो चुकी है। परीक्षा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी द्वारा आयोजित करवाए जा रहे हैं। जो अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल होने वाले हैं, उन्हें परीक्षा के लिए जारी किए गए दिशा निर्देश का पालन करना जरूरी है। यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो परीक्षा केंद्र पर परेशानी का सामना आपको करना पड़ सकता है। इसलिए परीक्षा में जाने से पहले आप अपने साथ एडमिट कार्ड और सेल्फ डिक्लेरेशन लेकर जाना अनिवार्य है। परीक्षा में साधारण पारदर्शी दिखने वाली बॉल पॉइंट पेन को ही अपने साथ ले जाएं। अटेंडेंस सीट पर चिपकाने के लिए एक एक्स्ट्रा फोटो साथ में जरूर ले जाएं। साथ ही एक पारदर्शी पानी की बोतल भी अपने साथ रख लें। जिन अभ्यर्थियों को डायबिटीज की समस्या है, वे अपने साथ शुगर की गोलियां या फल जैसे केला, सेब और संतरा ले जा सकते हैं। परीक्षा के दिन साधारण कपड़े ही पहने। ये कपड़े अधिक जेब वाले नहीं होने चाहिए। किसी प्रकार के आभूषण पहनने से बचें। इसके अलावा परीक्षा केंद्र पर आधे घंटे पहले रिपोर्टिंग करना जरूरी है, इसलिए समय से परीक्षा केंद्र पर पहुंचने की कोशिश करें। परीक्षा केंद्र से बाहर निकलते समय मिले एक सीट के साथ साथ एडमिट कार्ड भी निरीक्षक को लौटाना ना भूलें। परीक्षा केंद्र के अंदर किसी भी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक गैजेट जैसे मोबाइल फोन और स्मार्ट वॉच जैसे चीजों को ले जाना सख्त मना है। अररिया जिले में दिन दहाड़े बैंक में हुई डकैती। बिहार के अररिया जिले में एक बैंक में एक बड़ी डकैती की खबर सामने आई है। दरअसल जिले में स्थित एक्सिस बैंक से 90 लाख रुपयों की डकैती के कांड को अंजाम दिया गया है। इस कांड को अंजाम देने में छह हथियारबंद लुटेरे शामिल थे। लोगों को डराने के लिए इन्होंने दो राउंड फायरिंग तक की। हालांकि जब तक पुलिस पहुंची तब तक वे लुटेरे कांड करके फरार हो चुके थे। मामले की जांच पुलिस कर रही है। फिलहाल बैंक को चारों तरफ से सील किया जा चुका है। बैंक कर्मचारियों द्वारा बताया गया कि यह घटना बीते ही दिनों ग्यारह बजे के करीब में हुई थी। बैंक में कामकाज शुरू ही हुआ था कि छह लोग अचानक बैंक के अंदर आकर इस लूट के कांड को अंजाम देकर निकल गए। बैंक में दिन दहाड़े लूट की घटना को देखकर आसपास के लोग भी डरे हुए हैं। बिहार वासियों के लिए 4 फरवरी को पीएम मोदी लेकर आएंगे ये सौगात। 4 फरवरी को प्रधानमंत्री का बिहार दौरा प्रस्तावित है। यहां आने के बाद पीएम मोदी बिहार वासियों के लिए 6000 करोड़ रुपए की योजनाओं की सौगात लेकर आ रहे हैं। इस दौरान वे कई योजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास पूर्वी चंपारण के सिमरा के नजदीक वनस्पति स्थान के पास आयोजित कार्यक्रम में करने वाले हैं। इस संबंध में जानकारी देते हुए पश्चिम चंपारण के सांसद डॉक्टर संजय जायसवाल द्वारा बताया गया है कि प्रधानमंत्री का कार्यक्रम तय हो गया है। 4 फरवरी को प्रधानमंत्री हवाई मार्ग से कार्यक्रम स्थल पर दिन के एक बजे पहुंचेंगे। प्रधानमंत्री आईओसीएल के मोतिहारी टर्मिनल का उद्घाटन कर एक बजे पहुंचेंगे। प्रधानमंत्री आईओसीएल के मोतिहारी टर्मिनल का उद्घाटन करेंगे। इसके अलावा मुख्य रूप से मोतिहारी अमलेखगंज पाइपलाइन का शुभारंभ करेंगे। साथ ही चौलाहा, सुगौली, रामगढ़वा, रक्सौल और बेतिया स्थित छावनी में एनएच पर बने आरओबी का उद्घाटन करेंगे। साथ ही रक्सौल और बेतिया अमृत भारत रेलवे स्टेशन का शिलान्यास करेंगे और बेतिया से Patna तक बनने वाले फोर लेन नई एनएच का कार्यारंभ भी करेंगे।
भारत जोड़ो यात्रा में सीएम नीतीश के शामिल होने को लेकर केसी त्यागी का बयान। उनतीस जनवरी को भारत जोड़ो यात्रा के तहत राहुल गांधी बिहार आएंगे। कांग्रेस की तरफ से इस यात्रा में शामिल होने के लिए सीएम नीतीश को भी न्योता भेजा गया है। साथ ही कांग्रेस दावा भी कर रही है कि सीएम नीतीश इसमें शामिल होंगे। हालांकि अब इस यात्रा को लेकर केसी त्यागी का बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि इंडिया गठबंधन के बैनर से ये यात्रा होती तो ज्यादा बेहतर होता। हमें यात्रा में शामिल होने का निमंत्रण मिला है, लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को तय करना है कि वे क्या करेंगे। वहीं आगे केसी त्यागी ने कहा कि कांग्रेस को जिस तरह से लीड लेना चाहिए उसमें ढील हुई है। मुंबई की बैठक के बाद चार महीने बाद अगली बैठक होती है। जिस तरह की तारतम्यता, तीखापन, व्यग्रता एक विपक्षी गठबंधन को चाहिए था, वह नहीं देखने को मिल रहा है, उसमें ढील देखी जा रही है। वहीं सीएम नीतीश को लेकर उन्होंने कहा कि वो भारतीय राजनीति में दो तीन बड़े लोगों में से एक हैं। उनके बोलने का, उनके जाने का, उनके रहने का और उनके कहीं संपर्क करने का एक राजनीतिक अर्थ होता है। आज Karpuri Jayanti पर राजद, जदयू और बीजेपी की यह है खास तैयारी। आज Karpoori Thakur की जन्म शताब्दी है। आज के इस अवसर को यादगार बनाने के लिए सभी राजनीतिक दल कई दिनों से अपनी तैयारी में लगे हैं ताकि पिछड़ा वर्ग के वोट बैंक को अपनी तरफ कर सके। इसी कड़ी में जदयू आज इस जन्म शताब्दी समारोह का आयोजन बड़े ही धूमधाम से वेटनरी कॉलेज ग्राउंड में करवा रही है। इस अवसर पर जदयू द्वारा कहा गया है कि जननायक Karpoori Thakur समाज के निचले पायदान पर खड़े लोगों को मान और सम्मान दिलाने के लिए सदैव तत्पर रहते थे। वहीं राजद की तरफ से यह समारोह एसके मेमोरियल हॉल में मनाने की तैयारी है। इस समारोह का उद्घाटन खुद लालू प्रसाद करेंगे। इस दौरान राजद के कई प्रमुख नेता भी मौजूद रहने वाले हैं। वहीं बीजेपी द्वारा यह आयोजन मिलर स्कूल मैदान में मनाया जाएगा। छह भारतीय खिलाड़ियों को ICC one day team of the year में मिली जगह। साल 2023 के one day team of the year का ऐलान आईसीसी द्वारा किया जा चुका है। छह भारतीय खिलाड़ियों ने आईसीसी के इस टीम में अपनी जगह बनाई है। इन छह भारतीय खिलाड़ियों के अलावा दो ऑस्ट्रेलिया, दो साउथ अफ्रीका और एक न्यूजीलैंड के खिलाड़ी को जगह मिली है। वहीं रोहित शर्मा को इस टीम के कप्तान चुने गए हैं और ओपनर के तौर पर रोहित शर्मा के साथ साथ शुभमन गिल का नाम भी जुड़ा है। वहीं ऑस्ट्रेलिया के जिन दो खिलाड़ियों ने इस टीम में जगह बनाई है उसमें विश्व कप फाइनल में शतक बनाने वाले ट्रेविस हेड और एडम जंपा शामिल हैं। साउथ अफ्रीका से हेनरिक क्लासेन और मार्को जैनसन शामिल हैं। वहीं न्यूजीलैंड के डेरिल मिशेल को भी इसमें शामिल किया गया है। इन्होंने विश्व कप के दौरान अपना शानदार प्रदर्शन दिखाया था। वहीं ICC ODI of the year जो चुने गए हैं उसमें Rohit Sharma, Shubman Gill, Travis Head, Virat Kohli, Daryl Mitchell, Heinrich Klaasen, Marco Jansen, Adam Zampa, Mohammed Siraj, Kuldeep Yadav और मोहम्मद शमी शामिल हैं। कई कारणों से दर्ज है भारत के इतिहास में आज की तारीख। आज के दिन वर्ष अठारह सौ सत्तावन में कोलकाता विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी। आज के दिन वर्ष 1950 में जन गण मन को राष्ट्रगान के रूप में स्वीकार किया गया था।
और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति बने थे। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में प्रेम माथुर भारत की पहली महिला कॉमर्शियल पायलट बनी थी। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ बावन में मुंबई में पहला अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव आयोजित हुआ था। आज के दिन वर्ष उन्नीस सौ छियासठ में एयर इंडिया विमान बोइंग आल्प्स में दुर्घटनाग्रस्त हुआ था, जिसमें डॉक्टर होमी भाभा समेत 114 लोगों की जानें गई थी। डॉक्टर होमी भाभा प्रसिद्ध भारतीय वैज्ञानिक और देश के परमाणु कार्यक्रम के जनक थे। आज के दिन वर्ष 2000 में चुनावों में दलितों का आरक्षण 10 वर्ष तक बढ़ाने के लिए संविधान के उनासीवें संशोधन को राष्ट्रपति द्वारा मंजूरी मिली थी। आज के दिन वर्ष 2003 में भारत और फ्रांस के बीच प्रत्यर्पण संधि हुई थी। आज के दिन वर्ष 1924 में कर्पूरी ठाकुर का जन्म हुआ था। ये स्वतंत्रता सेनानी के साथ साथ बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री भी रहे। आज के दिन वर्ष 1914 में शाह नवाज खान का जन्म हुआ था, जो कि आजाद हिंद फौज के अधिकारी थे। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे पीएम मोदी की लैपटॉप फ्री योजना के बारे में। इंटरनेट के इस जमाने में सोशल मीडिया पर कई ऐसी खबरें हैं जो वायरल होती रहती हैं, लेकिन सभी लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी बीच हमने देखा कि यूट्यूब के एक टेक ऑफिशियल नामक चैनल पर वीडियो में दावा किया जा रहा था कि आर्थिक रूप से कमजोर बच्चों को मुफ्त में पीएम मोदी फ्री लैपटॉप योजना 2024 के तहत लैपटॉप बांटे जा रहे हैं। साथ ही वीडियो के जरिए यह भी दावा किया जा रहा था कि यह योजना केंद्र सरकार द्वारा चलाई जा रही है। इस वीडियो पर कई व्यूज भी थे, साथ ही वीडियोज शेयर भी किए जा रहे थे। इस चैनल को करीब तेरह दशमलव दो हजार लोगों ने सब्सक्राइब भी कर रखा था, लेकिन जब हमने इसकी पड़ताल की तो हमने पाया कि केंद्र सरकार द्वारा ऐसी कोई योजना नहीं चलाई जा रही है। साथ ही पीआईबी फैक्ट ने भी अपने आधिकारिक वेबसाइट पर इस खबर को फर्जी करार दिया है। इसलिए यदि आप इस तरह के वीडियो को देखें तो शेयर करने से बचें और शेयर करने से पहले लोगों को भी मना करें। इस तरह से डीप फेक की करे पहचान। इन दिनों डीप फेक का चलन काफी बढ़ा है। इस टेक्नोलॉजी के जरिए किसी भी इंसान की नकली वीडियो बनाई जा सकती है। जिसमें इंसान की फेक वीडियो बनाई जाती है, एक नज़र में मानो यह वीडियो उसी इंसान का हो ऐसा लगता है, लेकिन इस काम को एआई की मदद से अंजाम दिया जाता है। बीते कुछ समय से कई जाने माने हस्तियों की भी डीप फेक वीडियो वायरल हो रही थी, जिसमें रश्मिका मंदाना से लेकर सचिन तेंदुलकर और ना जाने कई लोग शामिल थे। फेक होने के बावजूद भी लोगों ने इसे असली समझा और ना जाने कईयों ने इसे शेयर भी किया। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि आप इस तरह के डीप फेक वीडियो को किस तरह से पहचान कर खुद को जागरूक होने के साथ साथ दूसरों को भी जागरूक कर सकते हैं। इसके लिए आप सबसे पहले इस वीडियो के मूवमेंट्स पर ध्यान देंगे। ये ये आपको थोड़ी असाधारण जरूर लगेगी। वीडियो में व्यक्ति के चेहरे के भाव और आंखों को देखें। यदि आप उस व्यक्ति को जान रहे हैं तो उसके भाषा पर भी ध्यान दें। साथ ही वीडियो से जो आवाज़ आ रही है उस पर भी ध्यान दें, क्योंकि डीप फेक में कभी भी ऑडियो और वीडियो की टाइमिंग सेम नहीं होती है, थोड़ा बहुत अलग होता है।
राम सेतु को फिर से जीवित करने की योजना, जल्द भारत से जुड़ेगा श्रीलंका। अयोध्या में रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के बाद राम काल से जुड़े और पौराणिक रूप से महत्व रखने वाले राम सेतु को साकार करने की योजना बनाई जा रही है। रामायण काल में पौराणिक मान्यताओं के मुताबिक यही वो राम सेतु था जिस पर चलकर राम लंका मां सीता के पास गए थे। इससे भी फिर से बनाए जाने की योजना है। यदि ये योजना वाकई में साकार होती है तो भारत से श्रीलंका पैदल भी जा सकेंगे। बता दें कि यह जगह तमिलनाडु के रामेश्वरम में धनुषकोडी में है। रामायण के मुताबिक यही वह जगह था जहां श्री राम के आदेश से वानर सेनाओं ने पुल तैयार किए थे। इस राम सेतु के होने का प्रमाण सैटेलाइट की तस्वीरें और समुद्र में तैरते पत्थरों से भी देखने को मिलता है। केंद्र सरकार इस योजना के तहत जो पुल बनाने वाली है उसके मुताबिक भारत और श्रीलंका के बीच तेईस किलोमीटर लंबा समुद्री पुल बनाया जाएगा जो धनुषकोडी और तलाई मन्नार को जोड़ेगा। इस पुल के निर्माण से दोनों ही देशों के पर्यटन और अर्थव्यवस्था को भी बढ़ावा मिलेगा। इस तरह से रख सकते हैं क्रेडिट कार्ड स्कोर को 750 से ऊपर। जब भी आप बैंक में लोन लेने के लिए जाते हैं तो आपसे आपकी व्यक्तिगत जानकारी मांगी जाती है, लेकिन इसके साथ ही आपके क्रेडिट स्कोर पर भी ध्यान दिया जाता है। कई बार ऐसा होता है कि अगर आपका क्रेडिट स्कोर कम है तो आपका लोन खारिज कर दिया जाता है और कई बार अगर आपको लोन मिल भी जाता है तो आपको अधिक ब्याज चुकाना पड़ सकता है। इसलिए क्रेडिट स्कोर को 750 से ऊपर बनाए रखना बेहद ही जरूरी होता है। इसके लिए आपको हमेशा समय पर अपनी किस्तों और क्रेडिट कार्ड के बिलों का भुगतान करना होगा। कई बार कंपनी की ओर से क्रेडिट कार्ड देने के लिए कॉल किया जाता है, उस समय आप अगर आपको क्रेडिट कार्ड की ज़रूरत नहीं है तो साफ मना कर दें। अगर आप बोलते हैं कि विचार करेंगे तो कंपनी आपको एक एप्लीकेशन दे सकते हैं जिसका मामला क्रेडिट ब्यूरो तक पहुंच सकता है, जिससे आपका क्रेडिट स्कोर कम हो सकता है। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसका जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में कौन इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का मेजबानी करेगा? ऑप्शन ए है जापान, ऑप्शन बी है चीन, option C Indonesia, option D है भारत। इसका सही उत्तर है भारत। हाल ही में केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने कहां पर आई अल्कोहल से जेट ईंधन तैयार करने की पहली प्रायोगिक परियोजना का उद्घाटन किया है? ऑप्शन ए है गोवा, ऑप्शन बी है पुणे, ऑप्शन सी है मुंबई, ऑप्शन डी है चेन्नई। इसका सही उत्तर है पुणे। हाल ही में कहां पर नौ दिवसीय वार्षिक कार्यक्रम भारत पर्व का आयोजन किया जाएगा? ऑप्शन ए है लाल किला के सामने, ऑप्शन बी है राष्ट्रपति भवन के सामने, ऑप्शन सी है प्रधानमंत्री आवास के सामने, ऑप्शन डी है सर्वोच्च न्यायालय के सामने।
इसका सही उत्तर है लाल किला के सामने। अखिल भारतीय चरखा संघ का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन ए है भागलपुर, ऑप्शन बी है Patna, ऑप्शन सी है दिल्ली, ऑप्शन डी है विजयवाड़ा। इसका सही उत्तर है Patna. बिहार का कौन सा जिला महात्मा गांधी के शब्दों में आधुनिक तीर्थ स्थान था? ऑप्शन ए है चंपारण, ऑप्शन बी है Patna, ऑप्शन सी है muzaffarpur, ऑप्शन डी है दरभंगा। इसका सही उत्तर है दरभंगा। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है खुशी कुमारी, रामनवमी मांझी, मोहम्मद साकिर हुसैन, मृत्युंजय कुमार, ऋषि कुमार, गोलू कुमार राय, विजेंद्र सिंह, सुरेश कुमार, अनुज कुमार चौहान, सादुल्ला पालवी, पवन सिंह, अंशु कुमार शंकर, राजीव कुमार, तबरेज आलम, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, हर, हरेंद्र राय, स्वराज शाह, योगेंद्र रजक, नितेश सिंह, शैलेंद्र कुमार, कुमार सूरज, उमेश ऋषिदेव, मनोज उदय कुमार पासवान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आप किस भाषा में फिल्में देखना पसंद करते हैं? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।